एक तरफ जहां अभिनव शुकला ने ये कह दिया धा कि वो राहुल वैद्य को बिग बॉस 14 टॉप 2 में नहीं देखना चाहते थे उनके हिसाब से राहुल डिजर्विंग नहीं थे तो वहीं दूसरी तरफ राहुल वैद्य ने दिया है अभिनव और रूबीना संग काम करने पर बयान राहुल वैद्य ने कहा कि हम सब आर्टिस्ट हैं और काम के लिए मैं कभी मना नहीं करता काम के बीच में मतभेद या इगो नहीं लानी चाहिए हम सब एक शो में थे और मैं यहीं चाहता हूँ कि शो में जो हुआ वो शो के साथ ही खत्म हो जाए शो के बाहर मैं यहीं चाहूँगा कि अभिनव और रूबिना हमेशा खुश रहे उन दोनों का रिष्टा पहले से ज्यादा मजबूत हो जाए उन दोनों ने शो में ये बात कही थी कि वो दोनों अलग होने वाले थे मैं कभी नहीं चाहूँगा कि ऐसा हो मैं चाहूँगा कि दोनों का रिष्टा पहले से ज्यादा ताकतवर बने और वो जल्दी ही मुझे मामा या चाचा बना दे जिहार राहुल वे दे मामा या चाचा बनना चाहते हैं आगे राहुल ने कहा बिग बॉस के शो से बाहर निकलने के बाद कंटेस्टेंस अक्सर बिग बॉस के जोन में ही रहते हैं मैं इस तरीके का इंसान नहीं हूँ और हम लोगों की कोई बाब गादा के समय की दुश्मनी नहीं है आप बिग बॉस के शो में हुई बातों को जिन्दगी भर लेकर नहीं चल सकते वेल राहुल वैद्य बिल्कुल ठीक कहा और ये बयान देकर यकीन मानिये आपने हमारे साथ साथ कई रूबीन अफ फैंस का भी दिल जीत लिया है इन अपने घजगी बॉटक, जुझा कोई बॉड़ जोग।